दोस्तों नमस्कार, आप लोगों का बहुत प्यार हमारे चैनल के लिए मिल रहा है और एक तारीख से ऑनलाइन सेशन भी शुरू हो रहा है नया, जिनमें कि बारीक से बारीक जानकारियाँ आपको देने की पूर्ण तैयारी हो गई है। तो जो भी ज्वाइन करना चाहते हैं, व्हाट्सएप नंबर आप सभी को पता ही है, व्हाट्सएप कर सकते हैं। और इस वीडियो पर भी जो हमने दिखाया था आपको कल, जिसमें एक गाय को दिखाया था, उसमें बहुत अच्छा प्यार आप लोगों का मिला, बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे सोलंकी चिराग सिंह जी ने, बिट्ठू गुजर जी ने, मुनेश दामू जी ने, साहिन अली जी ने, संतोष मीना, हर्ष गुजर जी ने, सुमित आचार्य जी, बिट्ठू कुमार, अरविंद सिंह और चंद्र सिंह जी ने बहुत बहुत प्यार हमें भेजा। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साहिन अली जी लिख रहे हैं, गुरदीप गुरुदेव हमारी एक एच एफ गाय है, उसको दस्त। इसका जवाब मैंने हमारे रामावत वेट ज्ञान चैनल पर आपके लिए एक पूरा वीडियो बना करके दे दिया है, और या शायद इस पे अपलोड होगा, मुझे इतना एग्जैक्ट नहीं है, हमारे रोशन भाई करेंगे तो वो आप देख लेना, आज या कल में ही ये वीडियो आपका आने वाला है। देवीलाल जी को भी नमस्कार और रेबारी अनिल जी ने भी फर्स्ट कमेंट दिया, इनको भी धन्यवाद। हमारे सचिन सिंह यादव जी कहते हैं, सर जी हमारी गाय के एक बाट से पुसरा जैसा दूध आता है, पुहरा जैसा यानी फुहारा आता है, तो इलाज बताइए। बिल्कुल मैं वीडियो बनाऊंगा भाई, आपके लिए भी बनाऊंगा सचिन जी, आप भी हमारे रेगुलर व्यूवर हैं। गुरदीप सिंह जी, गुरदीप सिंह जी लिखते हैं, इसको फूड पॉइजनिंग हुई है सर, आर एल लगा दो, एट्रोपिन लगा दो। भाई यार एट्रोपिन पच्चीस एम एल तो बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा गुरदीप सिंह जी। और यहाँ पर इनको क्या खिलाया गया है, अनाज जब खिलाया जाता है तो एसिडोसिस की संभावनाएं ज़्यादा होती है, और एसिडोसिस की संभावना भाई ज़्यादा होती है तो वहाँ पर मेरा ये मानना है कि एट्रोपिन सल्फेट कई बार दिक्कत भी कर जाता है। और एविल और बेलामेल सही है, लिक्विड कोलेल आपने अच्छा दिया, बिल्कुल ठीक हो जाएगी आपकी, बहुत ही अच्छी आपने लिखी है। नंद किशोर जी ने भी प्यार भेजा है। बिट्ठू गुर्जर जी लिखते हैं, बोलस मिनफ्लुक डीएस, ये अच्छा काम किया, मिनफ्लुक डीएस से डिवॉर्मिंग करवा करके डाइजामेक्स दे देंगे तो अच्छा रहेगा। फिर ट्राइविवेट भी आपने लगाया है, बेलामेल, मेलोनेक्स और लीवर टॉनिक भी आपने दिया है, तो बहुत ही अच्छी बात है, ट्रीटमेंट आपका काफ़ी अच्छा जा रहा है बिट्ठू गुर्जर जी। इसके बाद अरविंद यादव जी ने डिवॉर्मिंग एल्बेंडाजोल से करवाई है, कोई बात नहीं, चलेगा। केटासोल, सीपीएम, बेलामेल, मॉक्सेल, कीटोप्रोफेन, वेरी गुड यार, आपने तो एज it is हमारे वाला ट्रीटमेंट ही छाप दिया, तो बहुत ही अच्छा किया आपने। यही ट्रीटमेंट यहाँ पर इस गाय को किया गया था और रिजल्ट भी बहुत अच्छा मिला है, तो बहुत बढ़िया, धन्यवाद अरविंद यादव जी। इसके बाद संतोष कुमार मीणा जी, समझो उसको, संतोष कुमार मीणा जी ने लिखा है बॉलस एल्बेंडाजोल और उसके बाद ये ट्राइविवेट दे रहे हैं, ट्राइवेट एम दे रहे हैं। इनको नसों की प्रॉब्लम लग रही है इसलिए ये इन दोनों की तरफ जा रहे हैं। अरे वाह यार, टोनो लगा दिया, टोनो और ट्राइविवेट दोनों लग गए, मतलब ये लग गया न्यूरोकाइंड जो भी न्यूरो से रिलेटेड वो भी लग गया और फास्फोरस वाला भी लग गया। जैसे इन दोनों का कॉम्बिनेशन केटासोल आता है तो वो लगा दो, चाहिए दोनों लगा दो, अच्छा किया आपने। एट्रोपिन वाली बात थोड़ी रास नहीं आई, बाकी रूमी के ठीक है, जिगबो शानदार। इसके बाद अनुज कुमार जी ने भी नमस्कार भेजा है और हमारे माखन सिंह जी, ये injection B complex, CPM, Neurokind, Melonex, DCR, fenbendazole तीन ग्राम, अरे वाह यार, इकोटास और लिवर टॉनिक, फेनबेंडाजोल, इकोटास और लिवर टॉनिक से आपने सारी कमियां पूरी कर दी माखन सिंह जी, धन्यवाद। मनीष चौधरी जी है, वो भी पायरोसिकम पैरासीटामोल पे जा रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन यार डोज लिख देते तो अच्छा रहता, कितना लगा रहे हैं, आपकी इंटेलिजेंसी तो देखें मनीष जी, कहीं आप ज़्यादा कम तो नहीं कर रहे हैं। जैसे यहाँ पर मेलोनेक्स प्लस पंद्रह एम एल लगाया हर्ष गुजर जी ने, अच्छा किया। सी पी एम पंद्रह ज़्यादा लगा दिया, बेलामिल पंद्रह ज़्यादा लगा दिया और न्यूरोकाइंड पंद्रह और लगा दिया, तो ये तो कोई बात नहीं, चल जाएगा। रोमनटास ये दे रहे हैं, ए एम पी एम अच्छी बात है, इकोटास भी वेरी गुड, मेलोनेक्स प्लस सुबह शाम दे रहे हैं, बायो बूस्ट भी दे रहे हैं, लिक्विड में ग्लूका boost very good, energy booster भी ये दे रहे हैं और आयरन टॉनिक भी यहाँ पर देना चाह रहे हैं। डिवॉर्मिंग के अलावा इन्होंने कोई कमी नहीं रखी है, तो इनका भी अच्छा है, बहुत बढ़िया प्रयास। इसके बाद हर्षप्रीत जुगदे जी ने भी नमस्कार भेजा है, बढ़िया, राम राम। गणेश कुमार जी लिखते हैं एमोक्सिक्लोक्सी डायग्राम अच्छी बात है, सीपीएम बी कॉम्प्लेक्स अच्छी बात है, टोनो भी अच्छा है, डिवॉर्मिंग भी अच्छी है, लेकिन भाई डाइजेस्टिव टॉनिक ज़रूरी है यार, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि पशुपालक बता रहे हैं कि कुछ खिलाया था क्या था, तो हो सकता है यार पेट में प्रॉब्लम भी हो, तो वो दे देते तो आपका इलाज भी सही जाता। बिट्टू कुमार जी ने फिर से लिख दिया, क्या बात है बिट्टू कुमार जी, आज तो बड़े फॉर्म में हो, या दूसरे हैं बिट्टू कुमार जी। भक्ति सागर जी लिख रहे हैं आंखों से तो कैल्शियम की कमी लग रही है, इंडाइजेशन भी है, बहुत बढ़िया, डिवॉर्मिंग करवा के इंटरसेप्ट लगा दिया आपने, मेलोनेक्स ट्राइवेट बबजोन। यार जब आपको कैल्शियम की कमी लग रही है तो भाई एक कैल्शियम का इंजेक्शन लिख देते, कैल्सीवेट, कैल्डी ट्वेल्व, मज़ा आ जाता, और नहीं तो फिर लगा देते आईवी कैल्शियम और क्या। और गुरकृत खटकर जी लिख रहे हैं सर सबसे पहले डिवॉर्मिंग एल्बोमार से कर देंगे, मेलोनेक्स पंद्रह से बीस एम एल लगाएंगे, ट्राइविवेट पंद्रह, C P M B complex, Androsin लगा देंगे और रूमन एफ एस और बायोबूस्ट। देखिए जहाँ तक हो सके आप डाइजेस्टिव ट्रैक की जो बीमारियाँ हैं उनमें एंड्रो ना लगाएं, अपने रिजल्ट को आप सुधार सकते हैं। थोड़ी सी बात अंदरूनी बात कहना चाह रहा था। इसके बाद हमारे मुकेश दामू जी है, वो माईफेक्स लगा रहे हैं दो सौ एम एल आई वी, ठीक है। नीलजान भी दे दिया, सी पी एम और एक्टिवेटेड चारकोल भी दे दिया और मेलिस मेलोक्सिकाम पंद्रह एम एल लगा दिया, न्यूरोकाइंड से ठीक हो जाएगी।
भाई काफ़ी कुछ कमियां भी रही है, इतना कर रहे हो तो थोड़ा बहुत और आगे बढ़ते। डॉक्टर वैभव अहिर पटने जी ने कहा है सर जी इसको आरएल दे देंगे, सोडियम बाई कार्बोनेट दे देंगे और सिप्रो एट्रोपिन। यार ये सिप्रो एट्रोपिन को मुझे थोड़ा सा डिटेल में बताना है, क्या सिप्रो एट्रोपिन क्या होता है? सिप्रो अलग है और एट्रोपिन अलग है, और सिप्रो तो बहुत ही कम यूज़ होता है वेटनरी में। महेश कुमार जी ने भी यहाँ पर अच्छा लिखा है, नीलजान, डीएनएस, हाईवीट, ऑक्सी, पायरोक्सी पेरा और एक्सटॉक्स भी लिखा है इन्होंने, और रूमी केयर भी लिखा है। अच्छा, इनका भी अच्छा गया है, ठीक है। इसके बाद डेकेस डाकेश्वर पटेल जी लिखते हैं 200 सौ एम एल मेट्रोजिल एट्रोपिन 10 एम एल इंट्रामस्कुलर पचास पाँच सौ M L D five ट्राइवेट कीटोप्रोफेन और खाने का सोडा पानी में मिला करके देंगे तो ये ठीक हो जाएगा। आपका भी अच्छा है यार, ठीक है, कोई बात नहीं। दिग्दर्शन सिंह जी भी लिखते हैं R L D N S D C R Trivet Neurokind meloxicam B complex और कैल्शियम जेल दे देंगे, और इधर रूमन एफ एस और पावाडिन की बोलस भी दे देंगे, ये भी अच्छा है। सल्फा ड्रिक ड्रग दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं, क्यों नहीं दे सकते आप डाकेश्वर पटेल जी। इसके बाद सुदर्शन बोरकर जी ने लिखा है कि आर एल देंगे दो लीटर, मॉक्सेल देंगे, मेलोनेक्स, सी पी एम और बी कॉम्प्लेक्स, ट्राइवी वेट। ओहो, इन्होंने भी काफ़ी लंब, काफ़ी लंबा चौड़ा किया है, लेकिन सही किया है। इन्होंने जो ट्रीटमेंट लिखा है बहुत ही अच्छा लिखा है। इस ट्रीटमेंट से आराम से यहाँ पर इसको ठीक किया जा सकता है। आलोक कुमार जी ने भी डीएनएस यूज़ किया है, ट्राइवेट, टोनोफोस्फोन, ketoprofen, Moxal, B complex, S N L I fort, Rumosef killer, very good यार। लास्ट में लेटी फॉर अल्ट्रा दे करके आपने पूरी कमी पूर्ण कर दी है। नागर डेयरी फार्म से भी हमें लगातार प्यार मिलता है। फास्ट नील बोलस दे रहे हैं छः ग्राम वाली, थोड़ी सी ज़्यादा हो जाएगी यार, गाय का वजन इतना ज़्यादा नहीं है, थोड़ी हल्की है, कम कर देते तो अच्छा है। बाकी एविल बी कॉम्प्लेक्स एंड्रो वाली बात भी मेरे जची नहीं है यार बॉस, बाकी आपका ठीक है। शशि कांत शशिकांत जी है। इसके बाद राजेश कुमार जी, निर्मल मीना जी आज थोड़े लेट हो गए, एमडी आरिफ जी भी है, राजीव राय जी भी है, प्रवीण, आप सभी का बहुत अच्छा प्यार मिल रहा है, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं कल एक नए केस के साथ।